मालेगांव सिविल हॉस्पिटल के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, जिसमें मालेगांव सिविल हॉस्पिटल के हमारे सिविल सर्जन जो है, सुपरिटेंडेंट डॉक्टर चौहान साहब, इन्होंने अपील की थी मालेगांव शहर के अंदर कि 27 तारीख को मालेगांव सिविल हॉस्पिटल के अंदर एक कैंप रखा गया है। ये कैंप तकरीबन एक महीने के लिए चलेगा और इस कैंप के अंदर जितनी भी हमारी माँ बहनें हैं, जिनकी सीज़र से ताल्लुक़ कोई मर्ज़ है, उसके अलावा गर्भपेशी जिनकी ख़राब हो जाती है वो पेशेंट है, उसके अलावा कैंसर के जो पेशेंट है और भी हमारी माँ बहनों को जो जो तक, तकलीफ़ है वो तकलीफ़ के ताल्लुक़ से सिविल हॉस्पिटल के अंदर एक सत्ताईस तारीख को एक कैंप का ओपनिंग हो रहा है जो कि एक महीने तक चलेगा। ये आ, आप लोगों को बुलाकर ये चीज़ बोलने का मकसद हम लोगों का ये है कि मालेगांव शहर के अंदर हम लोगों को एक कैंप चलाना है कि सत्ताईस तारीख को यहाँ से जो कैंप शुरू हो रहा है, जितने भी हमारे मालेगांव शहर में अदारे हैं, कल्बे हैं, उन लोगों से हम गुजारिश करते और सोशल फील्ड में जो लोग हमारे काम करते हैं उन सब हमारे दोस्तों से गुजारिश करते कि मालेगांव सिविल हॉस्पिटल में सत्ताईस तारीख से ये प्रोग्राम शुरू हो रहा है। ये प्रोग्राम महाराष्ट्र गवर्नमेंट और भारत सरकार की तरफ से रखा गया है। कितनी भी बड़ी बीमारी का पेशेंट हो, जो हमारी बहनें हैं उनको कितनी भी बड़ी बीमारी हो, वो आके सिविल हॉस्पिटल में 27 तारीख के बाद चेकअप करा सकते और हमारे जितने भी सोशल फील्ड में काम करने वाले हमारे दोस्त हैं उन लोगों से कांटेक्ट कर सकते, तो उन लोगों का इलाज इंशाअल्लाह यहाँ पर चेकअप से लेकर बड़ी से बड़ी बीमारी का इलाज यहाँ पर फ्री में किया जाएगा। और डॉक्टर यहाँ पर नासिक सिविल हॉस्पिटल से और भी जो दूसरे हॉस्पिटल है वहाँ से लाकर डॉक्टरों का नज़्म किया जाएगा। तो हम लोग आप लोगों से गुजारिश करते कि जितने भी अदारे और कल्बे वाले हैं वो इस मुहिम को ज़्यादा से ज़्यादा चलाएँ और इसके ऊपर आप आकर लोगों से अपील करें ताकि हर वो गरीब इंसान जो हमारे मा, मालेगांव शहर में जो प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज नहीं कर सकता वो सिविल हॉस्पिटल में आकर अपना इलाज कराए। तो ऐसी आप लोगों से गुजारिश है, अपील है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारी माँ बहनों तक ये मैसेज पहुँचाए कि 27 तारीख के बाद मालेगांव सिविल हॉस्पिटल में यहाँ पर एक महीने के लिए कैंप शुरू हो रहा है, तो हर हमारी वो माँ बहनें यहाँ पर आकर चेकअप अपना करवा सकती है।